तो हेलो दोस्तों, माइनक्राफ्ट के एक और कमाल की टेक्निक, कमाल की हैक में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने माइनक्राफ्ट में अनलिमिटेड, जी हाँ अनलिमिटेड डायमंड कैसे माइन कर सकते हो। तो दोस्तों आज की ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने डायमंड को डुप्लीकेट कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक चेस्ट रखिएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे आना है, यहाँ पे आपको जो है इस तरह से ब्लॉक तोड़ देने हैं। यहाँ पे आपको एक हॉपर जो है यूज़ करना है, इस तरह से आपको हॉपर लगा लेना है। हॉपर लगने के बाद आपको यहाँ पे वन टू थ्री फोर इस तरह से आपको इसे बना लेना है। तो आप लोग जो है इस तरह से इसे बना लीजिएगा। बनने के बाद इसके आसपास यानी कि यहाँ पे एक, उस तरफ भी जो है आपको एक इस तरह से बनाना है। अब यहाँ से आपको इस तरह से बनाना है, आप लोग देख सकते हो। बिल्कुल भी वीडियो को जो है स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग वीडियो को जो है पूरा देखते ही नहीं है और फिर जो है उनकी जो टेक्निक है वो काम नहीं करती। तो आपको जो है इस तरह से जो है बना लेना है। आप लोग देख सकते हो इस तरह से बन जाएगा। आपको बीच वाले ब्लॉक पे दो ब्लॉक ऊपर जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको एक स्टिकी पिस्टन रखना है इस तरह से। तो आप लोग देख सकते हो इस तरह से आपको एक स्टिकी पिस्टन रखना है। स्टिकी पिस्टन रखने के बाद आपको जो है इसके ऊपर एक स्लाइम बॉल, स्लाइम जो ब्लॉक होता है वो आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पे नाइट भी हो रही है, तो आपको एक स्लाइम ब्लॉक लेना है। आप एक स्लाइम बॉल इस तरह ऊपर लगाइएगा, इस तरह से आपको इसे लगाना है। तो एक मिनट गाइज, तो इस यहाँ पे आपको स्लाइम बॉल इस तरह से लगा लेना है। लगने के बाद आपको नीचे भी लगाना है और आपको यहाँ पे राइट पे लगाना है इस तरह से। उसके बाद आपको एक ऑब्जर्वर लेना है, सॉरी दोस्तों ऑब्जर्वर लेना है जिसे आपको इस तरह से यहाँ पे लगाना है और एक ऑब्जर्वर इसके ऊपर इस तरह से लगाना है। उसके बाद आपको यहाँ से इसे पूरी तरह से कवर करना है। इस तरह से आप कवर कर लीजिएगा। तो आप लोग देख सकते हो इस तरह से जो है आपको पूरी तरह से इसे इसे जो है कवर कर लेना है।
कवर कर लीजिए इस तरह से। और वाटर बकेट आपको चाहिए अब, और साथ ही आपको एक डायमंड का ब्लॉक भी चाहिए। तो यहाँ पे मैं डायमंड का एक ब्लॉक लेता हूँ, उसके बाद एक वाटर बकेट लेता हूँ। तो वाटर बकेट हमें यहाँ पे यहाँ पे डालनी है और यहाँ पे जो है डालनी है। जैसे ही आप डालोगे तो आपका जो वाटर है वो यहाँ तक मैक्सिमम जो है आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ से आपका जो वाटर है वो आगे जाना चाहिए, लेकिन यहाँ से हमारा जो वाटर है तो इस तरह से आपको जो है वाटर आपका डालना है। तो वाटर डाल दीजिए। उसके बाद आपको एक ब्लॉक यहाँ पे इस तरह रखना है। रखने के बाद अब आपको इसे पूरी तरह से कवर कर लेना है। इस तरह से जो है आपको इसे कवर कर लेना है, आप लोग देख सकते हो। तो इस तरह से आप इसे कवर कर लीजिए। उसके बाद आपको रेस्टोन लेना है, इसके ऊपर आपको इस तरह से रेस्टोन डालना है और यहाँ से आप लोग इस तरह से इसे लेके आ जाइए। इस तरह से आपको जो है तो आप जो है इस तरह से रेस्टोन लेकर आइए, यहाँ तक आप लेकर आइए। और यहाँ पे अब आपको एक लीवर लगाना है। लीवर लगने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे मेन काम है गाइस, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना। तो अब जो है आपको यहाँ पे सबसे पहले तो कुछ टॉर्च आपको ले लेने। टॉर्च लेने के बाद आपको इसके आसपास जो है पूरी तरह से लाइटिंग कर लेनी है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग जो है लाइटिंग नहीं करते हैं। अगर ऐसा आप लोग करोगे तो ये काम नहीं करेगा। इसके आसपास जो है कोई भी मॉब जो होता है वो स्पॉन नहीं होना चाहिए। तो आप जो है इसके आगे से आगे जो है आप लोग इसे 70 ब्लॉक यानी कि मैक्सिमम आप जो है 15-15 ब्लॉक जो है आपको लाइटिंग करनी है। लाइटिंग होने के बाद तो गाइस अब जो है आपको एक रिपीटर लेना है, क्योंकि ये मशीन के बीच में जो है आपको एक रिपीटर यूज़ करना होगा। अगर आप नहीं करोगे तो ये जो है बहुत ही लंबा पड़ता है, तो इसलिए आपको एक रिपीटर लेना है और यहाँ पे जो है आपको एक रिपीटर लगाना है ऐसे। इसे आप एक पे डिक कर दीजिए। उसके बाद आपको ये मशीन एक्टिव करनी है। जैसे ही आप एक्टिव करोगे तो ये मशीन आगे आ जाएगी। अब आप इस मशीन को दोबारा से एक्टिव कीजिएगा तो ये मशीन आगे पीछे होना शुरू हो जाएगी और आपके जो डायमंड के जो आपके डायमंड है वो भी यहाँ पे डुप्लीकेट होंगे। जी हाँ, देख सकते हो आप लोग अपने लिए डायमंड डुप्लीकेट जनरेटर तैयार है। तो दोस्तों आप लोग इस मदद से अनलिमिटेड डायमंड जो है बिल्कुल फ्री में ले सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।